तो गाइज़ एक ऐसी न्यूज़ आप सुन के बहुत ज़्यादा हैरान होने वाले हो। दिल्ली के बहुत सारे स्कूलों में एक धमकी भरा मेल आया है, जिसमें ये कहा गया है कि इन स्कूलों में बॉम्ब रखा गया है और बहुत ज़्यादा हलचल मच चुकी है और इसीलिए डिपार्टमेंट ये चाह रहा है कि सभी बच्चों को किस तरह से सेफ़ रखा जाए और उसके लिए क्या किया जाए। पहले आप ये जानिए कि कौन कौन से स्कूल है जहाँ पर ऐसा धमकी भरा मेल आया है कि इन स्कूलों में बॉम्ब होने की आशंका है। तो देखो, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि द्वारका का डीपीएस, रोहिणी का डीपीएस, वसंत कुंज, नोएडा, दक्षिण पश्चिमी पूर्वी दिल्ली का डीएवी स्कूल, प्रीतमपुरा का नई दिल्ली का संस्कृत स्कूल, मयूर विहार, पुष्प विहार और उसके अलावा नजफगढ़ का ग्रीन वैली, इन सब स्कूलों में एक मेल आया है जिसमें ये कहा गया है कि इन स्कूलों में बॉम्ब है। तो इसका ध्यान रखते हुए बहुत सारे स्कूलों के आज हाफ़ डे में, मतलब जैसे ही ये ईमेल आया तो उसके आसपास के स्कूलों में लगभग दिल्ली के सभी स्कूलों में उसी समय छुट्टी कर दी गई है। पेरेंट्स को कॉल कर कहा गया है कि आप बच्चों को ले जाइए। मतलब ऐसे ही शॉकिंग न्यूज़ सुनकर बहुत ज़्यादा मतलब वो लग रहा है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। अभी तक कभी ऐसा सुनने को नहीं मिला था कि आ, स्कूल में बॉम्ब, लेकिन अब ऐसा आ रहा है तो सभी बहुत ज़्यादा डर गए हैं। लेकिन इसमें डरने की कोई बात नहीं है, पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही स्टूडेंट्स को, ना ही टीचर्स को, ना ही प्रिंसिपल को, क्योंकि डिपार्टमेंट के द्वारा ये सर्कुलर आया है जिसमें ये कहा गया है कि अगर ऐसा कुछ कॉल आता है तो टीचर्स, बच्चों या किसी को पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले पुलिस को इन्फॉर्म करें। इसके रिगार्डिंग एक वीडियो मैं पहले भी बना चुकी हूँ जिसमें डिपार्टमेंट ने ये कहा था, लेकिन अब आज एक्चुअल में ऐसा हुआ है कि ऐसी धमकी भरी जो ये कह दें कि मेल आया है स्कूलों में तो सब बहुत ज़्यादा घबरा गए हैं। इसलिए डिपार्टमेंट सोच रहा है कि किस तरह से बच्चों को सेफ रखा जाए, क्योंकि सबसे ज़रूरी है बच्चों की सेफ्टी। तो इसके लिए डिपार्टमेंट कुछ ना कुछ ऐसा डिसीजन लेगा जो बच्चों की सेफ्टी के लिए हो। जैसे कि आज सभी स्कूलों में, लगभग सभी स्कूलों में मॉर्निंग शिफ्ट के स्कूलों में तो छुट्टी कर ही दी गई है हाफ डे पर, और इवनिंग शिफ्ट के जो स्कूल है वहाँ पे भी बहुत जल्दी छुट्टी कर दी जाएगी। ऐसा ही सोचा जा रहा है कि वहाँ तो पूरे ही दिन की फुल डे की छुट्टी कर दी जाएगी और जो मॉर्निंग शिफ्ट के स्कूल है वहाँ पर हाफ छुट्टी की गई है। तो अब क्या कल या आगे डिपार्टमेंट चाह रहा है कि छुट्टी करना? तो देखो अभी ऐसा कोई एकदम सर्कुलर नहीं आया, लेकिन हाँ बच्चों की सेफ्टी को ध्यान रखते हुए ज़रूर, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल में भेजेंगे ही नहीं। लेकिन इसके अलावा क्या होगा, सेकेंड डिपार्टमेंट ज़रूर बच्चों की सेफ्टी के लिए आगे के एक या दो दिनों की छुट्टी की घोषणा कर देगा। जैसे इसके रिगार्डिंग सर्कुलर आएगा आप लोगों को बता दिया जाएगा, लेकिन अभी ऐसा कोई सर्कुलर नहीं है। लेकिन हाँ सेफ्टी किसी भी अन, जो अनजानी चीज़ को टच नहीं करना, इन सब बातों का आप लोगों को पूरी तरीके से ध्यान रखना है। अपना ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और अलर्ट रहिए। Thank you guys.